नमस्कार दोस्तों, INFOCAS civil academy में आप सभी का स्वागत है दोस्तों किसी उछी परिक्षा में टेस्षीरीज की क्या एहमियत, क्या महत्ता होती है मेरा ख्याल है कि उन सभी बातों से आप पहले से यह अवगत होंगे दरसल टेस्ट रीज वास्तों में किसी भी परिक्षा की तैयारी के लिए एक ऐसा पूर्व अभ्यास होता है जिसमें आप प्रश्न पत्र को उसी परिक्षा के महौल में पहले से अटेम्ट करने की कोशिश करते हैं उसके द्वारा ना केवल आपका एक जो मानसिक तनाव आप लोग परिक्षा देने के पहले महसूस करते हैं वह तनाव में काफी हद तक कमी आ जाती है बलकि उसके साथ ही साथ आपको एक परिक्षा का एक ओवराल अंदाजा लग जाता है कि आप जिस परिक्षा की तैयारी कर रहे हैं उसमें कौन सा चैप्टर इंपॉर्टेंट है कौन सा टॉपिक इंपॉर्टेंट है अगर आप किसी अच्छी टेस्टरीज को जॉइन करते हैं उसके साथी साथ आपको यह भी पता चलता रहता है कि आप उस परिक्षा में वास्तों में कहां पर आप उपस्तित हैं आपकी तैयारी का इस्तर क्या है आपके विशय में कहां पर आप बहुत अच्छा परफॉर् कहां पर हमें अपनी तयारी को ज्यादा धार देनी है इन सभी बातों से आपका एक्जाम को निकालने की जो रड़नीती है उसमें आपको बहुत मदद मिलती है अगर आप प्रामारिक अच्छी टेस्टरीज जोईन करते हैं तो अब देखिए यहां पर बहुत जरूरी है कि प पहली बात तो कि आपको जो syllabus है उसका अच्छे से अवलो करना अध्यान करना चाहिए उसकी साथी साथ आपको जो standard text book है उनका अध्यान करना चाहिए जो previous year question paper है उनका अध्यान करना चाहिए और चौथी बात के रूप में था कि आपको एक प्रामारिक टेस्टरीज जोईन एक से ये्हाँ करने जा रहे हुआ तो पहले आप यह भी देख लें भी बहुत अच्छीं जो बडी ब्रैंड से उनքे वास्तों में अच्छी होती हैी और यन्में फंप्र बैंग वर्णा प्रक्राइब मेरा सब्सक्राइब करने शुक्त करके वहना है जानबूज को इतना टफ करने के कोशिश करते हैं जो कि मतलब उन लोग का रहता है कि किसी भी तरीके बस बच्चा जो है उसको सॉल्व न कर पाए उसको लगे कि मतलब यह इतनी ज्यादा टफ सीरीज है तो उससे उनकी प्रामालिक्ता बढ़ेगी लेकिन यह वास्ता में सच बनाते हैं जो कि वास्तों में पूछा ही नहीं जाता आपने देखा है कि मैंने जो भी अपने चैनल पर वीडियो डाले उनमें एक अच्छी खासी संख्या उन वीडियो किया जिसमें मैंने एक भरपूर विशलेशण किया है जो आरो के प्रीवियस जो छह साथ पेपर्स कुछ तो मतलब जो सब्जेक्ट हैं उनके भी हमने वीडियो बनाएं जिनमें हमने यह बताया है जैसे इंडियन जोग्रफी है तो उसके किन-किन चैप्टर पे ज्यादा इंपॉर्टेंट वो टॉपिक्स हैं और उन पे आप फोकस कर लेंगे तो आपका एक्जाम बहतर त वीडियो बनाया है अच्छा घसा उसमें समय दिया है कि किस विशय से कितने प्रस में पूछे जाते हैं उनका क्या इस्तर रहता है जब मैं यह जानता हूं इसी वजए से हैं कि हमने एक ऐसी प्रामाडिक टेस्टरीज बनाने की कोशिश की है जिसमें आप लोगों के लिहा आपको कि हम लोग ओनलाइन के दुनिया में अभी नए हैं और इसी कारण से हम लोग ने कई सारे अपने जो प्रोग्राम से वो अलड़ी फ्री में ही लांच किया हुए है जैसे आप लोग डेली बेसिस पर क्विज देखते हैं जो कि हमाई टेलिग्राम ग्रूप पे कराई जाती है वीकली बेसिस पर आप ऐसे राइटिंग देखते हैं जो कि टेलिग्राम ग्रूप पे फ्री कराई जाती है उसी प्रकार से आप देखते हैं कि जो डेली बेसिस पर जीयस मेंस का प्रस्ण मिलता है वह भी टेलिग्राम पे निशुल को उपलब्द है जो डेली बेस से एक दरख्वास्त बस यह करना चाहूंगा कि आप किसी भी जगे कि आप टेस्टरीज जोईन करें उससे मुझे कोई समस्या नहीं है आप लोग जाहिर सी बात है कि हम लोग इस फील्ड में नए है तो आप लोगों को भी थोड़ा संदे होगा कि हम लोग का वास्तों में इस आपको ज़्यादा बहतर महसूस होती है और सबसे बड़ी बात कि वह कौन सी परिक्षा के आपके ज़्यादा नस्दीख है हम लोग ने यह कोसिश किया कि हम लोग केवल एक ऐसी टेस्ट की ना बनाए जिसमें कि बच्चों को सॉल्व करने में बहुत तकलीफ हो या फिर ब जो आम लोग की टेस्ट रहेगी हम लोग चार दिसमबर से यानी संडे के दिन से इसको शुरू कर रहे हैं प्रतिसब्ता यह आपके लिया अवेलेबल होगी जिसमें आपको हिंदी की टेस्ट परस्ट और जीस के 140 परस्ट इन दोनों की टेस्ट कराई जाएगी और इसके मा पर वीक टेस्टीरीज आप लोग देते हैं तो बहुत अच्छे तरीके से आपकी समगर विश्यों पर समगर टॉपिक्स पर आपकी बहतरी नेक टेस्टीरीज की त्यारी हो जाएगी आप उससे खुद का मुल्यांकन कर सकेंगे और मेरी उम्मीद है कि आप लोग एक बार टेस्ट करके जरूर देखेंगे कि हमाई टेस्टीरीज का स्थर क्या है और हमारी इस पहल से आप लोग शिग्राद शिग्र ज्वाइन होंगे ऐसी मेरी कामना है आशा है बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार